किर्गनेम प्रोक Kyraa наблюд को हम पढ़े थे और किंगनेम प्रोक Kyraa के अंदर लास लेक्चर में हमने इंट्रोडक्शन देखा था और हमने देखा था किस तरह से प्रोक Kyraawe अं पर हमने डिफ़रंश की कंट्रिबूशन को देख लिया था कि प्रोक Kyraawe और उनकी classification में different scientists ने क्या क्या contribute किया इसके लावा हमने jump theory of diseases की भी बात की थी आज का जो हमारा lecture है आज हम prokriot के अंदर हमारे पास जो major एक organism आजाता है जो के है bacteria इसके बारे में हम पढ़ेंगे बक्टीरिया के बारे में इसकी occurrence को देख लेंगे और इसके structure और shapes and forms को देखेंगे आज के lecture में तो start करते हैं हम अपने lecture को सबसे पहले हम देख लेते हैं occurrence of bacteria occurrence यानि के bacteria कहां पाए जाता है bacteria जो है हम इसे कहते हैं के बहुती white spread होता है और almost हर जगा पाए जाता है almost everywhere हर जगा पाए जाता है everywhere हम क्यूं कहते हैं because हर तरह के environment में जहां पर हमारे पास air है यह land है water है all deposits किसी भी तरह का environment हो उसके अंदर हम देखते हैं के bacteria present होते हैं इसको साथ साथ हम mention भी करते जाते हैं हमने कहा के air है water है या land है या पर हबास all deposits can यहाँ पर भी bacteria है इसके लवा food के अंदर bacteria पाये जाते है decaying material हमाई पास vegan क्षरी के यह जाता है this is can dal 25 बिख्तिरिय पायक इसके लवा plants के अंदर bacteria पाय जाते है plants के ऊपर जो रहते यह association बना लेते हैं, इसके लब हम man, human beings के अंदर हमने intestine को देखा था, intestine के अंदर भी bacteria पाए जाते हैं और man हो गया और animals, animals के अंदर भी bacteria जो है वो पाए जाते हैं, उनके elementary canal में पाए जाएंगे, digestive tract के अंदर पाए जाएंगे इस तरह से variation हम कहते हैं के bacteria के या तो different kinds हो सकती है या फिर बेक्टिरिया का number different हो सकते हैं या तादाद या quantity जो है वो बेक्टिरिया की different हो सकती है, different तरह के environment के अंदर तो इस तरह से bacteria के अंदर different variation आ जाती है इसके shape में और इसके structure में भी और जब हम इसकी contribution की बात करते हैं कि बैक्तिरिया किस तरह से help कर रहा है तो बैक्तिरिया का बहुत ज़्यदा helpful काम है अगर हम human beings के अंदर देखें तो human beings की digestion के अंदर बैक्तिरिया helpful role के अपना किरदार अदा करता है इसी तरह अगर हम दुनिया की बात करें contribution in natural world बात करें तो हम कहते हैं के natural fauna जो हमारे पास है natural fauna यानि के पूरी दुनिया के अंदर हमें इतनी भी green नजर आ रही है यह जितनी भी plants है हमारे पूरी दुनिया के अंदर उसके अंदर भी bacteria contribute कर रहा है किस तरह से कि वो decay करता है dead organic matter को गलने संडने में help करता है और इस तरह से क्या होता है कि nature के अंदर जितने भी cycles है वो run होते रहते हैं easily तो इस तरह से हमने देख लिया कि bacteria जिस तरह है वो help कर रहा है natural fauna में अच्छा कुछ bacteria जो है वो specific environments के अंदर पाए जाते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो हर तरह के environment में survive कर जाते हैं अब specific environment वाले कौन से bacteria है specific environment की जब हम बात करें तो हम कहते हैं कि कुछ ऐसे bacteria है जो के hot springs में पाए जाते है hot springs मतलब के गर्म चश्मे जो है कुछ alkaline या acidic soil में पाए जाएंगे alkaline या acidic soil के अंदर कुछ bacteria पाए जाएंगे इसके अलावा कुछ saline environment में यानि के salty environment जो होगा highly saline environment तो इनके अंदर भी कुछ खास bacteria है जो कि सिफ इस तरह के environment में survive करता है इसके इलावा कुछ ऐसे bacteria है जो के pollution के अंदर या highly polluted soil हमारे पास अगर हो या polluted water हमारे पास हो highly polluted soil या water तो इस तरह के environment के अंदर कुछ bacteria जो है वो पाए जाते हैं इस तरह से हमने देख लिया के bacteria वाकरी widespread इसकी जो occurrence है हर तरह के environment में तकरीबन हर जगा पर यह पाया जाते हैं प्रो kiği dedских cell प्रोक्रीक जन उत्सलिक का नित्वाय हम जानते हैं कि membrane bounded organelles नहीं पाई जाती हैं is यही वज़ा है कि bacteria के जो सेल उसके इसके लिए कुछ खास organelles है की जो पाई जाएंगी और कुछ ऐसी उनगी जो क्छो करी नहीं होगी वो कौन से और गेनली से हैं जो हर बेक्टिरिया सेल के अंदर होती हैं उनके अंदर हमारे पास आ जाते हैं एक तो सेल मेंब्रेन सेल मेंब्रेन हर बेक्टिरिया के सेल के बाहर जरूर होगी ठीक है इसके लावा साइटो प्लाजम और राइबोजोम ribosomes and chromatin body यह औरगनेली है जो के हर बक्तिरिया के सेल के अंदर पाई जाती है इसके अलावा कुछ ऐसे औरगनेली हैं जो के maximumium या majority जो बक्तिरियल सेल हैं उनके अंदर पाई जाती है और वो क्या है उनके अंदर cell wall आ जाती है cell wall का क्या काम है वो उसको एक shape देती है ठीक है specific shape देती है इसके इलावा कुछ ऐसे bacteria हैं जिनके अंदर कुछ organelles पाई जाएंगी और कुछ नहीं होंगी ठीक है cell wall और flagella ऐसे structures हैं जो के mostly bacteria के अंदर पाई जाते हैं flagella ठीक है अब कुछ specific structures हैं जो के खास किसम के bacteria के अंदर ही पाये जाते हैं और वो क्या है उन structures में हमारे पास एक तो capsule आ जाता है slime आ जाता है flagella है pillai fimbray और granules ये कुछ structures ऐसे हैं जो के कुछ खास किसम के bacteria के अंदर ही होते हैं हर bacteria के अंदर नहीं पाय जाते हैं तो यह हमने structure की बात कर लिया, bacterial cell के अंदर पाई जाने भी different organelles की बात कर ली इसके बाद हम size के अपर आजाते हैं, bacteria का normally, normally क्योंके हम micro organisms को देख रहे हैं तो bacteria भी micro organisms के अंदर आता है, naked eye से इसको देखना जो है, वो possible नहीं होता, बहुत मुश्किल होता है bacteria का size है, वो उसके अंदर variation पाई जाती है, हम कहते हैं कि तकरीबन 0.1 micrometer से लेके हमारे पास 600 micrometer तक bacteria का size है वो होता है, अब micrometer क्या होता है, micrometer आप जानते हैं की ही एक unit है, जिसके अंदर हम कहते है 10 raise to power minus 6 आजाता है, बट सिर्फ यही रेंज नहीं पाई जाती है, इसके इलावे बैक्तिरिया के size के अंदर different data की variation होती है, और वो variation बैक्तिरिया की shapes की वज़े से भी हो सकती है, क्योंकि हम जानते हैं कि बैक्तिरिया जो है vary करता जाता है, for example, हम कहते हैं कि smallest mycoplasma है हमारे पास, smallest mycoplasma, उसका जो size है वो तकरीबन 100 से लेके 200 nanometer तक इसका जो diameter है वो होता है, ठीक है, अब nanometer आप जानते हैं कि मजीद और चोटी unit है, जिसको हम कहते है 10 raise to power minus 9, तो यह इतना चोटा size होता है mycoplasma का, लेकिन हम इसके सा साथ अगर इस टर्चिया को देखें, इस टर्चिया को लाए, इस टर्चिया को लाए का size है वो हम जानते हैं कि 1.1 से लेके 1.5, 1.1 से 1.5 micrometer तक इसका size होता है, ठीक है, यानिकि इसकी width इतनी होती है, width और अगर हम इसकी length की बात करें, तो length इसकी तर्ग्रिबन 2.0 से 6.5 0.0 micrometer इसकी length होती है, ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं कि इसका size निस्बतन थोड़ा सा बढ़ा है, इसी तरह कुछ और हमारे पास example जाती हैं, जैसे कि हम spiral shoots को देखते हैं, spiral shoots जो हमारे पास spiral वाला bacteria है, ठीक है, तो spiral shoots जो हैं, इनकी size के जब हम बात करते हैं, तो spiral shoots तक पर हमारे पास 500 micrometer तक भी पाए जाते हैं, ठीक है, जबके हम cocus जो हमारे पास round या spherical bacteria है, इनके sizes के बात करें, तो हम कहते हैं कि इनके अंदर हमारे पास staphylo cocae है, staphylo cocae, और इसके इलाब हमारे पास streptococoe, strepto cocae, यह दो forms हमारे पास cocae bacteria की, और इनका size है, वो तक 5 micrometer तक पाए जाते हैं, तो और आप देख सकते हैं, के 0.1 micrometer से 600 micrometer तक इनकी range जो है, वो हमने देख ली different तरह के bacteria में, तो यहां तो हमने देख ली इसका size, इसके बाद हम आजाते हैं, shapes of bacteria, जैसे कि हमने यहां पर 3 shapes की बात की, तो overall हम देख लेते हैं, के bacteria का size है, वो 0. 0.1 से 600 micrometer तक पाए जाते हैं, तो यह तो हमने इसके size की बात कर ली, इसके बाद हम आजाते हैं, shapes of bacteria पर, ठीक है, के bacteria किस तरह की shapes में पाए जाते हैं, जैसे कि हमने 3 shapes की भी बात की है, shapes of bacteria, अच्छा, जैसे कि उपर हमने बात की, के bacteria जो है, वो 3 major shapes के अंदर पाए जाते ह हैं, 3 categories, और वो कौन कौन सी categories है, 1st पर हमारे पास आजाता है, kokai, 2nd हमारे पास आता है, bacilli, और 3rd पर हमारे पास है, spiral, 1 by 1 हम इनको देखते जाते हैं, कुछ bacteria जो हैं, वो different forms में पाए जाते हैं, उनको हम कहते हैं, paleomorphic, bacteria, paleomorphic का क्या मतलब है, इसका मतलब है कि they exist in several forms, एक से ज्यादा forms में भी पाए जा सकते हैं, या exist in variety of forms, या variety of shapes, ठीक है, तो यह हमने देख लिया, paleomorphic को, अच्छा, 1 by 1, अब हम इन 3 categories को देखते जाते हैं, 1st पर हमारे पास है, kokai, अच्छा, kokai जो है, वो हम कहते हैं, कि यह हमारे पास circle की form है, या spherical structures की form होते है, kokai, वो bacteria होते है, spherical या oval हम इनको कह सकते हैं, इनकी different तरह की arrangement पाए जाती है, और arrangement किस तरह से हो सकती है, वो इनके plane of division के हिसाब से, इनकी different arrangement होती है, different तरह की हमने कहा कि arrangements इसके अंदर पाए जाती है, seven basic arrangements के हम बात करते हैं, और यह seven arrangement किस तरह से होती है, हुने कहा plane of division, plane of division, अब यह plane of division क्या चीज़ है, यह चीज़ आपको समझ आएगी, अगर आप इस figure को देख लें, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको shapes नज़र आ रही है, हम पर हमारे पास cuántis है, फ़ी बैस्व sector is spiral में, ठीके, फिल्हाल हम को कोकस को देख रहे हैं, यह कोकाय बेक्टीरिया को देख रहे हैं, कोकाय के अंदर क्या होता है, कि अगर हमारे पास one plane है, अगर हम one plane की बात कर रहे हैं तो one plane के अंदर अगर हमारे पास spherical bacteria है तो वो किस तरह से पाए जाएगा one plane के अंदर या तो वो single bacteria होगा single egg होगा या फिर दो इकठे इस तरह से करके bacteria होगा ठीक है तो ये one plane के अंदर हम देख लेते हैं इनको हम क्या कहते हैं यह हमारे पास है डबल अगर होगा तो हम हम इससे कहँए के डिपलो कोकस थीक है इसे तरह अगर इसकी चेंद लंबी होते जाएगी इसे दो से जादा है जैसे कि यां पे आप report में देख रहे हैं तो उसे जादा की लंबी चेन होगी तो उसे हम कहेंगे streptococcus ठीक है यह मारे पास होगा streptococcus क्या चीज यह लंबी सी chain होगी हमारे पास और यह सब आप आप देख रहे हैं कि यहाँ पर यह सब एक ही plane के अंतर है ठीक है bacteria दोनों साइड्स पर होंगे ठीक है यानि कि अगर हमारे पास कुछ इस तरह का structure हो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि lengthwise भी है और widthwise भी है तो इस तरह से हमारे पास दो plane आगे और इनको हम क्या कहते हैं two planes में हमारे पास जोते हैं हम tetraid भी कहते हैं ठीक है यानि कि यह क्या है यह basically square है square of four gokai ठीक है यह हमने देख लिया two planes को इसी तरह हमारे पास three planes में भी पाए जाते हैं bacteria three planes और three planes में जब होंगे तो वो किस तरह का structure होगा उससे हम कहेंगे वो हमारे पास बन जाएगा cube ठीक है अगर हम एक cube बनाएं और cube के हर कोने के ऊपर एक-एक कोकाई bacteria रख दें तो इससे हमारे पास एक cube bacteria बन जाए या cube form बन जाएगी three planes के अंदर bacteria की और cube वाला structure वो किस तरह का हो सकता है क्यूब आए structure को अगर आप देखना चाहिए कुछ हमारे पर रैंडम structure भी पाए जाते हैं वो किस तरह का अगर आप यहां पर देखे स्टेफाइलो कोकस को तो स्टेफाइलो कोकस आपको देख रहा है कि यहां पर different हर तरह के plane के अंदर यह पाए जाते है ठीक है पहरे तो हम cube बना रिते हैं क्यूब हम कैसे बनाते हैं let suppose हम एक normal cube बना रहे हैं अब इस क्यूब के हर कोने पे अगर हम एक एक बक्तिरिया को रख दें जैसे के यहां पे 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 तरह का चाहिए हमारे पास स्ट्रक्चर बन गया यह हमारे पास क्यूब बन रेंडम प्लेंज की जब हम बात करते हैं तो रेंडम प्लेंज की एक्जामपल में हमने कहा कि हमारे पास आता है स्टेफाइलो कोकस को कस ठीक है स्टेफाइलो कोकस की एक्जामपल अगर आप देखें यहाँ पे आपको नज़रा रहा है एक अंगूर के गुच्छी तरह का ग्रेब के बंच की तरह का हमारे पास स्ट्रक्टर होगा इस तरह से हम को घ्रेब को देखते हैं नगे तो बस ऐसा ही समझ लें कि आप घ्रेब की टहनी को खतम कर दें तो हमारे पास Staphylococcus bacteria जो है वो बन जाएगा अगर हम example की बात करें कि overall हमारे पास Cocae bacteria जो है वो कौन-कौन से bacteria हैं जो के Cocae bacteria पाए जाते हैं examples तो examples के अंदर हमारे पास सबसे पहले तो एक आजाएगा Diplococcus pneumoniae Diplococcus pneumoniae और यह क्या है यह वो बैक्तिरिया है जो के नम्यूनिया जो हमारे चोटे बच्चों के अंदर mostly disease हो जाती है respiratory problem है यह हो जाता है वो इस बैक्तिरिया की वज़ा से होता है ठीक है इसके लावा एक और example हमारे पास Staphylococcus Aureus तो यह हमने देख ली दो एक्जांपल्स इसके बाद हम आजाते है Bacillai के उपर Bacillai जो है वो हमारे पास Rods शेप बैक्तिरिया होता है Rods की form में बैक्तिरिया जोगा पाई जाता है इस तरह से और यह जो Rod है यह भी इसी तरह से हमने कोकाई को देखा है इसी तरह Rods शेप बैक्तिरिया की भी different forms पाई जा सकती है और वो forms भी plane के हिसाब से हम उसको जब divide करते हैं तो हम different forms बना लेते हैं हम कहते हैं कि अगर one plane हो हमारे पास एक plane होगा तो क्या होगा कि single plane के अंदर जो बने को उसे हम कहेंगे bacillus simple हमारे पास जो bacillus कहलाता है यजियानि एक जो हमारे पास single cell of bacteria है वो bacillus कहलाता है इसे तरह जब हमारे पास एक ही plane में दो बैक्टिरिया इस तरह से पाई जाएंगे इस तरह तो इसको हम क्या कहेंगे इसे हम कहेंगे diplóbacillus diplóbacillus bacillus और अगर हमारे पास long chain होगी इस तहाँ से different bacteria आपस में जुड़े वे होंगे long chain में तो उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कहेंगे streptobacillus तो यह हमने देख लिया streptobacillus इसके अगर हम example की बात करें तो examples में हमारे पास different तार के bacteria आ जाते हैं example और वो कौन कुन से हैं? एक तो हमारे पास बहुत ही famous ischurchia coli ischurchia coli इसके बाद हम देखते हैं एक और example हमारे पास bacillus subtilus और एक और example हमारे पास pseudomonas यह तीन जो हम इसकी example में देख लेते हैं bacillus की ठीक है? यह तीनों हमारे पास rod shape बैक्टिरी आते हैं इसके बाद हम आ जाते हैं अपनी third form के उपर जो के है spiral shift spiral shift जैसे के आपको नाम से अंदाजार होए कि यह वो बैक्टिरी हैं जिनका spirals की तरह का structure होगा ठीक है? और यह जो spirals है इनके भी मजीद भी रागे से थ्री forms आ जाती है 3 forms के अंदर यह पाये जाते हैं इनको हम यहां पे इससी डिवाइट कर देते हैं एक जो है हम कहलाते है, एक वह कहलाता है vibrio दूसरा है, वह कहलाता है spiralium और third form है वह कहलाती है spiral cheats यह तीन हम देखते हैं कि इसकी फॉर्म होती है spiral bacteria की अब यह तीन फॉर्म जो है वो एक दुस्य से किस्ता से डिफरेंट है सबसे पहले हमने देखा कि सबसे पहले लिखा हुआ है वाइब्रो ठीक है वाइब्रो क्या है यह कॉमा शेप बेक्टिरिया होता है spiral हम जो है इसके अंदर इसका जो structured है वह rigid और thick structure होता है उसके लिए हम इसे कहते हैं कि यह rigid और thick spiral पे मुच्राम पे मुश्तमिल है इसका structure fck है cabin spiral हम कहते है इसके बाद आठे हमारे बास spiral spirochete और spirochete क्या है spirochete जो है वो थिन होता है पतला होता है और flexible होता है thin and flexible spiral इस तरह का जो structure होगा वो spirochete होगा ठीक है और अगर हम इसके example की बात करें spiral bacteria की तो examples के अंदर हमारे पास spiral bacteria में एक तो वाइब्रो आजाता है वाइब्रो इटसेल्फ एक bacteria का नाम है इसके इलावा हमारे पास hyfo microbium hyfo microbium यह इसके example में आगया ठीक है तो यह हमने देख लिया different shapes of bacteria को यहीं पर अपने lecture को खत्म करते हैं next lecture के अंदर हम detail में है bacteria के जो हमने cell structure की बात की थी हमने different organelles को लेखा था तो वो यहाँ पर यह वली जो organelles हैं हम इनको one-to-one detail में देखते जाएंगे अपने next lecture में तो यह ता हमारा आज का lecture कर दो कर दो कर दो कर दो कर कर दो कर दो कर दो कर दो